तो हुमन फाल फ्लैट और बॉम स्कॉाड ऐसी गेम्स है कि चाहे 2030 भी आज है हम इन गेम्स को कभी नहीं बुला सकते क्योंकि यार नो डाउट इन गेम्स को ओसम बनाया है डेवेलपर्स ने तो यार ऐसी ही दस कमाल की गेम्स लाइक बॉम स्कॉाड और यूमन फाल फ्लैट मैं लेकर आ चुका हूँ जिसमें गाईज पहली पांच गेम्स हूँगी और जो अगली पांच गेम्स होँगी वो बॉम स्कॉाड की तरह होगी और नेक्स्ट वीडियो के लिए यार कोई अच्छा सा न्यू टोपिक मुझे सजेस्ट करो कोमेंट्स बॉक्स में कोई ऐसा टोपिक हो यार जो के मैं देकर भी खुश हो जाऊँ और जो हमारे सबस्क्राइबर हैं उनके अंदर भी इंटरस्ट पैदा हो जाए और यार काइंड़ी ओफलाइन लैन मल्टी प्लेयर को छोड़ दो यार बहुत ही पुरानी गेम्स हो चुकी हैं अब भी जितनी भी गेम्स आ रही हो सारी ओनलाइन मल्टी प्लेयर के उपर बेस्ट है बकी यार फिर भी मैं महीने के अंदर एकाद ऐसी गेम डाल दूँगा जो के land multiplayer के ओपर बेस हो सो चलो यार बिना वक्त को जाय किए अब हमें इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं हमारी फर्स गेम का नाम है People Fall Flat जी हां गैज बिल्कुल सेम एक्जेक्टली वैसी ही गेम जैसे कि हमारी Human Fall Flat गेम है वैसे ही इसके अंदर गैज आपको 9 Amazing World एक्स्प्लोर करने के लिए मिल जाएंगे जहां पर गैज आप सिंगल प्ले मोड भी खेल सकेंगे और को अपरेटिव मल्टि प्लेयर मोड भी खेल पाएंगे यार ऐसी गेमों के अंदर जो रैग डॉल करेक्टर होता है ना उसको कंट्रोल करना काफी मुश्किल होता है वैसे ही ये वाली गेम फ़नी भी बन जाती है बढ़ते है नमोर टू की तरफ नूडल मैन आयो जी हां गैज बहुत ही मज़े की ये वाली भी गेम है गैज इसके अंदर आपको एक मैदान दिया जाता है जहां पर सिफ गैज आपको अपने आपोनेंड को पकड़ पकड़ के उस मैदान से बाहर भैंगना होता है इतनी यार ये भी मज़े की गेम है ना जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो हमारा क्रेक्टर है किस तरह चल रहा है इसको चलते देखकर ये बन्दे की हसी निकलाती है और यार आप इस गेम को रियल टाइम मल्टि प्लेयर भी खेल सकते हैं वर्ड वाइड के साथ प्लेयरों के साथ भी और अगर आप चाहें तो अपने फ्रेंड को भी यहां पर कंपीट कर सकते हैं बढ़ते हैं नमबर थ्री की तरव टोटली रिलाइबल डिलिवरी जी हां गाई ये एक ओपन वर्ड सैंड बोक्स गेम है जिसके अंदर गाईज आप 4 प्लेयर काव मल्टि प्लेयर खेल सकते हैं इस गेम के अंदर गाईज आपका बेसिकली जो टास्क होता है आपको कोई भी पार्सल दिया जाता है उसको आपको डेस्टिनेशन पॉइंट के ओपर डिलिवर करना होता है अगर तो आप इस गेम को सिंगल प्लेय मोड पे ओके ओपर खेलेंगे तो आपको इतना ज्यादा मज़ा नहीं आएगा क्योंके इसके अंदर कोई इतना ज्यादा इंटरस्ट नहीं आएगा अगर तो आप भाई को मल्टि प्लेयर खेलेंगे तो जो आपके दोस्त होंगे वो आपको पारसल डिलीवर करने से रोकेंगे जब आपकी वो वहिकल के सामने हाँ कर टकरें लगाएंगे आपको जहाल पर से जाने से रोकेंगे तब तो यार गाईज आपको इतना ज्यादा मज़ा आएगा ना यार आपका इतना ज्यादा टाइम पास होगा ना बढ़ते हैं नमर 4 की तरफ नूडल मैन पार्टी जी हां गाईज ये वाली गेम भी थोड़ी सी नूडल मैन आयोगे से मैच करती है लेकिन यार गाईज ये वाली गेम भी बहुत ही मज़े की होने वाली है यहां पर आपको फाइटिंग करने के लिए गंज दी जाती है यहां पर आप गाईज टोटली 4 प्लेयर मल्टी प्लेयर खेल सकते हैं जिसके अंदर आपको एक रूम क्रियेट करके अपने दोस्तों कुछ जोईन करवाकर भी खेल सकेंगे यहां पर आपको प्लेयर खेल सकते हैं तो उसके अंदर आपको यह भी उप्शन मिल सकती है के आप अपनी मर्जी का एक अप्लेयर करें अपनी मर्जी की एक लोकेशन बना कर अपने दोस्तों को जोईन करवाईए और उनके साथ चीलाओट कीजिए यहां पर आपको millions of options मिल रही है जहां पर आप team that match खेल सकते हैं, hide and seek खेल सकते हैं, tons of options है, open world map है जिसको आप explore कर सकते है, hangout कर सकते हैं, chill कर सकते हैं, chatting कर सकते हैं, millions of player के साथ आप आप वहां पर compete कर सकते हैं तो यार अब हमारा दूसरा पोर्शन शुरू होता है जिसके अंदर हम गेम्ज लाइक बॉम स्कॉार्ड आपको बताएंगे बढ़ते हैं नमबर 6 की तरफ बॉमर ग्राउंड आयो यहां गए यह एक 25 बैटर रोयाल मल्टि प्लेयर गेम है जिसके अंदर गाईज आपको अपने ऑपोनेंट को बॉम्म के साथ ट्रैप करके मारना होता है मज़े की बाद यह है गाईज इस गेम के अंदर आपको एक बैट दिया जाता है जब आप अपने अपोनेंट के करीब आएंगे तो आप उस बैट को जब स्विंग करेंगे तो आपका अपोनेंट स्टन हो जाएगा फिर आप जल्दी से जल्दी उसके इद गिद बॉम लगा अगर भाग जाईए वहां से और याद दूसरी ओप्शन ये दी गई है कि अगर आपने बॉम कहीं दूर रख दिया है तो आप बैट को स्विंग करके उस बॉम को अपने अपोनेंट की तरफ ठैंक सकते हैं ये वाली गेम भी बहुत ही मज़े की है यहां पर आपको काफी सारे बॉक्सिस मिल जाएंगे उनको आप एक्स्प्लोड कीजिए वहां से काफी सारी पिकप्स मिलेंगी जो कि आप यूज़ करेंगे अपने अपने आपनेंट को मारने के लिए बढ़ते हैं नमबर 7 की तरफ बॉम बॉट्स अरीना जी हां गाई ये एक 4 प्लेयर मल्टि प्लेयर गेम है जिसके अंदर गाईज आपने अपने अपनेंट को अपने बॉम के सार्ट रैप करके मारना होता है आप अपने करेक्टर को टोटली कस्टोमाइज कर सकेंगे डिफरेंट यहां पर अरीना चूज़ कर सकेंगे वैसे तो यार इस गेम के अदर ज्यादा कुछ करने को नहीं है लेकिन ये गेम क्योंके न्यू थी और बॉम स्कॉार्ड के साथ थोड़ी सी मैच करती तो दिया बढ़ते हैं नमबर 8 की तरफ बॉमर फ्रेंड यहां गाई यह भी बॉम स्कॉार्ड की तरह गेम है जिसके अंदर गाईज आपको अपने अपोनेंट के साथ फाइट करनी होती है यहां पर गाईज इंट्रस्टिंगली यह आप एक टीम बनागर भी खेल सकते हैं और और अपने अपोनेंट के ओपर एक्स्प्लोडिंग करनी होती है यहां पर गाईज आपको टोडली 40 टेंक सेलेक्ट करने के लिए मिल जाएंगे जिनके ओपर आप आल्मोस्ट 120 वेरियस काइंड ओव वैपन को चूज करके अपने अपनेंट को कील कर सकेंगे फाइनली यार इस सीरीज को लेते हुए हम आचुके हैं आखिर तक जहां पर हमारी जो लास्ट गेम है उसका नाम है बैल लेंड ब्रॉल जिहां गाईज यह एक वन वर्सिस वन ब्रॉल शूटर गेम है जिसके अंदर गाईज आपको अपने टावर को डिफेंड करना होता ह यार इस गेम के अंदर बेसिकली तो आपको अपने टावर को डिफेंड करना होता है उसके लिए गाईज आपको कोईन्स को बहुती संभाल के और ध्यान से यूज करना होता है क्योंकि कुछ जो ब्रॉलर होते हैं वो महंगे होते हैं कुछ सस्टे होते हैं पहले आपकी अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपने हमारे सोचल प्लैटफॉर्म को अभी तक विजट नहीं किया तो हमारा फेस्बुक के उपर भी वेज़ा है और ओशियल वेबसाइट भी हमने लॉंच कर दिया उसे भी विजट कर लीजि हमारे से ऴीजट कर दो ओ आपने हमारे स Joy